वीडियो में हम जेल वार्डर को कौन-कौन से कार्य करने होते हैं, उन्हें कितनी सैलरी मिलती है और अगर आप जेल वार्डर बनना चाहते हैं तो कैसे बन सकते हैं, इन सभी टॉपिक के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, जैसे नाम से ही पता चल रहा है कि जेल वार्डर, तो इनकी ड्यूटी जो है वो जेल परिसर में लगी होती है। इसमें महिला और पुरुष दोनों जेल वार्डर बन सकते हैं। जो महिला जेल वार्डर होगी उनकी ड्यूटी महिला जेल परिसर में, और जो पुरुष जेल वार्डर होगा उसकी ड्यूटी पुरुष जेल परिसर में लगती है। इनका जो मुख्य काम है वो है कि जेल में जो बंद कैदी होते हैं उन पर नज़र रखना, उनकी सुरक्षा करना और उनकी देखभाल आदि करना, जेल परिसर की साफ सफाई और जो कैदी बंद है उनकी साफ सफाई, जैसे समय समय पर उनके बाल कटवाना आदि जो है वो भी जेल वार्डर की जिम्मेदारी है। कैदियों के लिए समय पर खाना पानी आदि की व्यवस्था करना भी जेल वार्डर की जिम्मेदारी है। जेल वार्डर को समय समय पर जो जेल में वार्ड बने रहते हैं जहां पर कैदी बंद होते हैं वहां पर जाकर चेक करना पड़ता है, वहां की निगरानी रखनी पड़ती है कि वहां पर कोई आपत्तिजनक चीज़ तो नहीं जिससे कि कैदी अपने को या किसी दूसरे को नुकसान ना पहुंचा दे, और एक कैदी किसी दूसरे कैदी को गाली गलौच ना करे, उनके बीच लड़ाई ना हो, इसलिए कैदियों पर नज़र रखना और अगर कोई कैदी गलती करता है तो उसकी सूचना जेलर को देना आदि की जिम्मेदारी भी जेल वार्डर की होती है। और किसी कैदी का स्वास्थ्य खराब हो जाने पर उसे डॉक्टर से मिलवाना, उसे अस्पताल लेके जाना, ये सब कार्य भी जेल वार्डर को करने होते हैं। और जेल वार्डर को जो प्रति माह सैलरी मिलती है वो पच्चीस हज़ार से चालीस हज़ार के बीच में होती है। अगर आप जेल वार्डर बनना चाहते हैं तो इसके लिए ट्वेल्थ पास होना जरूरी है और आयु सीमा अट्ठारह से चालीस साल के बीच में रखी गई है। और इसकी भर्ती प्रक्रिया में सबसे पहले लिखित परीक्षा होगी जिसमें तीन सौ नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें general knowledge, general Hindi, numerical, mental ability, mental aptitude, intelligence और रीजनिंग एबिलिटी से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। बाद फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा जिसमें महिलाओं को चौदह मिनट में दो पॉइंट चार किलोमीटर की रेस पूरी करनी होगी और पुरुष को पच्चीस मिनट में चार पॉइंट आठ किलोमीटर की रेस को पूरा करना होगा। इसके बाद फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा जिसमें शरीर का मापन किया जाएगा। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और उसके बाद मेरिट लिस्ट लगेगी।
तो दोस्तों, अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि हम जो भी जीके से रिलेटेड नई वीडियो लाएंगे उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे।